हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने इस यूट्यूब चैनल पर। आज की इस video में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग कैसे अपने घर की छत पर किसी गमले में धनिया को उगा सकते हो। और इस video में आप लोगों को कुछ भी ऐसा नहीं बताया जाएगा कि मात्र तीन दिन में या चार दिनों में ही धनिया तैयार हो जाए। मैं बहुत ही simple tarike से आप लोगों को धनिया उगा के dikhaunga. तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम धनिया के कुछ बीज ले लेंगे और ये जो बीज मैंने लिए हैं ये अपने घर पर ही तैयार किए हुए बीज हैं। आप लोग चाहो तो मार्केट से खाने के लिए जो धनिया खरीदते हो आप लोग उस धनिया का भी बीज के रूप में इस्तेमाल कर सकते हो, पर ध्यान रहे कि वो धनिया एक साल से ज़्यादा पुराना ना हो। तो अब इन बीजों को हम दो टुकड़ों में बांट लेंगे। मैंने बेलन की सहायता से इनको दो भागों में तोड़ लिया है। तो जब भी आप लोग बेलन से बीजों के दो हिस्से करोगे तो बेलन को हल्के हाथों से प्रेस करना है। अगर आप लोग ज़्यादा ज़ोर से प्रेस करोगे तो बीज नष्ट हो जाएंगे। और ये ज़रूरी नहीं कि आपने बीजों के दो टुकड़े करने हैं, आप लोग चाहो तो साबुत धनिया का भी इस्तेमाल कर सकते हो। बस इससे ये होगा कि उनके grow करने में एक दो दिन एक्स्ट्रा लग जाएंगे। अब हम इन बीजों को मिट्टी के ऊपर बिखेर देंगे। मिट्टी के ऊपर बिखेरने के बाद अब इनके ऊपर एक हल्की सी मिट्टी की लेयर चढ़ा देंगे। अगर आप लोग ऊपर से ज़्यादा मिट्टी डालोगे तो बीजों को मिट्टी से बाहर निकलने में एक तो ज़्यादा टाइम लग जाएगा और दूसरा कई बार बीज अंदर ही सड़ जाते हैं, तो इसलिए पतली सी ही मिट्टी की लेयर चढ़ानी है। मिट्टी की लेयर चढ़ाने के बाद पहली बार इसमें भरपूर पानी देंगे। इसके बाद मौसम के हिसाब से इसको दिन में एक बार या एक दिन छोड़ के पानी देना है। और ध्यान रहे कि इसमें एक हफ्ता धूप और बारिश का पानी बिल्कुल नहीं लगने देना है। तो दोस्तों ये रहा सात दिनों के बाद का रिज़ल्ट। अधिकतर बीज grow कर चुके हैं और कुछ बीज अभी भी grow कर रहे हैं। और ये रहा बारह दिनों के बाद का रिज़ल्ट। और ये धनिया काफ़ी अच्छे से grow कर रहा है। अब आप लोग दिन में दो तीन घंटे की धूप इनको दे सकते हो। और ये रहा बीस दिनों के बाद का रिज़ल्ट। आप लोग देख सकते हो कि ये धनिया कितनी अच्छी तरह से grow किया है। आप लोग भी इसी तरह से अपने घर की छत पर किसी गमले में धनिया उगा सकते हो। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये video अच्छी लगी होगी। अगर आपको video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।